हेलो बच्चों, कक्षा 10वीं के जो स्टूडेंट हैं Mp board के, उनके लिए नेशनल अचीवमेंट सर्वे एग्जाम शुरू हो चुका है। उसी संदर्भ में कक्षा 10वीं का जो गणित विषय का प्रश्न पत्र है हल करके आपके सामने लेकर के आया हूँ। पूरा प्रश्न पत्र हल किया गया है, आपके लिए बहुत अच्छे तरीके से उत्तर को एक्सप्लेन किया गया है। आपको ये काम करना है कि ये पूरे उत्तर आपको अपनी कॉपी में नोट कर लेना है, क्योंकि इन्हीं से आपके फाइनल एग्जाम के क्वेश्चन आने वाले हैं। सुन लीजिए ध्यान से, वार्षिक परीक्षा में इसी से प्रश्न पत्र से आपके प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न देख लें, यदि एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल 324 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसको आयतन कितना होगा? आंसर तो होगा इसका 1 972 पाई सेंटीमीटर क्यूब, बट कैसे होगा वो मैंने पूरा पैटर्न सॉल्व किया है। देखें आप, लिखेंगे आप गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल इतना दिया हुआ है, फिर गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है 4 पाई are square, 4 pi r square, 4 pi r square लिखे, उसके सामने 324 पाई लिखे। अब 4 पाई का हमने पक्षांतर कर दिए तो बचा आर स्क्वायर बराबर 324 पाई बटे 4 पाई, पाई से पाई कट गया, 403, 4 से जब 324 को काटे तो 81 बार गया, मतलब 81 मतलब आर का स्क्वायर रहा तो 81 का मान आ गया 9। ठीक है, तो आर वैल्यू कितनी आ गई, 9 आ गई, इतना तो आप समझ जाएंगे। फिर हम निकालेंगे गोले का आयतन, तो गोले का आयतन का फॉर्मूला लगाएंगे 4/3 पाई आर क्यूब, 4/3 ज्यों कहते हो पाई ज्यों कहते हो, क्योंकि हमें आंसर में पाई लेकर के आना, इसलिए पाई की वैल्यू नहीं रखेंगे। अब 9 की घात 3 मतलब 9 को 3 बार लिख दिए, तो ये 3 से 1 3 से 9 कट गया, तो 3 बार कटा तो बचा 4 गुणित पाई गुणित 9 गुणित 9 गुणित 3। ठीक है, इसका पूरा जब इंटू कर दिए हमने तो आ जाएगा बेटा 972 पाई सेंटीमीटर क्यूब। आयतन का आंसर हमेशा क्यूब में लिखना है, घात मतलब 3 की होगी और क्षेत्रफल में वर्ग की घात। अब प्रश्न दूसरा, किसी लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 154 सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसका आयतन इतना इतना है, तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना। देखिए पाई की वैल्यू इसमें रखनी पड़ेगी। बेटा इस प्रश्न को अच्छे से समझना, बहुत बड़ा प्रश्न है क्योंकि दो पहले इक्वेशन सॉल्व करनी है। देखेंगे हम उत्तर। बेलन के आधार का क्षेत्रफल 154 सेंटीमीटर स्क्वायर था। अब आधार का क्षेत्रफल मतलब वृत्त का क्षेत्रफल, तो पाई आर स्क्वायर का फॉर्मूला लगाए, पाई आर स्क्वायर बराबर 154 सेंटीमीटर, पाई की वैल्यू रख दिए। अब हमने पाई का ट्रांसफर कर दिए इस तरफ, तो देखें क्या होगा, आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा 154 और 7 ऊपर चला गया, 22 नीचे आ गया, तो 7/22 ये आ गया। अब 22 से जब 154 को काटे तो 7 बार गया, तो बचा 7 गुणे 7। अब आर स्क्वायर था तो आर का हमने क्या किया, वर्गमूल हटाए तो इस साइड करनी लग गई, तो करनी मतलब 7 गुणे 7, तो 7 का जोड़ा बना बच्चों, तो यहाँ आर बराबर आ गया 7 सेंटीमीटर। देखें बच्चों, वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए फटाफट एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आप लोग नोट करते जाएंगे। फिर बेलन का आयतन निकालेंगे।
तो बेलन का आयतन का सूत्र होता पाई are square H, और आयतन कितना दिया था 6160 सेंटीमीटर क्यूब। तो पाई की वैल्यू रखे, आर का मान था 7 तो स्क्वायर रहा तो उसको 2 बार रख दिए, एच का मान निकालना है। अब 1 7 से 1 7 कट गया, बचा उस साइड कितना 22 गुणे 7 अकेला, तो 22 गुणे 7 का हमने इस तरफ ट्रांसफ़र कर दिए। जब ट्रांसफ़र करें तो 6160 के बटे में आ जाएगा 22 गुणे 7। ओके, अब जब इससे हम काटेंगे तो सबसे पहले हमने 2 से काटे, 2 11 22, और इसको काटे तो 2 6160 कितनी बार कटा, 3080 टाइम कटा। अब ऊपर 3080 था और बटन नीचे में क्या बच गया, केवल बचा कितना 11 गुणे 7। तो 7 से 3080 को काटे तो 440 बार गया, तो 440 बटे 11 आ गया। फिर 11 से 440 को काटे तो ये 40 बार गया, 11 चौके 40 और 0 का 0। तो जो ऊंचाई हो गई बेलन की वो कितनी आ गई, एच बराबर 440 सेंटीमीटर। तो अब हमें निकालना है बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो बेलन के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है 2 पाई आर एच, 2 रखे, पाई की वैल्यू रखे, आर का मान रखे, एच का मान रखे। फिर 7 से 7 कट गया, बचा 2 गुणित 22 गुणित 40, 2 का 40 में गुणा करें तो 80 आ गया, और 80 का फिर 22 में गुणा करेंगे तो आ जाएगा बेटा 1760 वर्ग सेंटीमीटर। इतने प्रश्न जितने मैंने यहाँ सॉल्व किए, यही प्रश्न सबसे लेंथी और सबसे बड़ा है, आपको बता दें। तो दूसरे का उत्तर आ गया 1760 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब प्रश्न तीसरा, 8 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक ठोस गोले को पिघला के 2 सेंटीमीटर त्रिज्या वाली छोटी छोटी गोली, मतलब एक फुटबॉल को पिघला के हमने छोटी छोटी कंचे बनाए हैं, तो उसका कैसा बनेगा इसका उत्तर देख लें हम। बड़ा कुछ नहीं, बिल्कुल आसान है। बड़े गोले की त्रिज्या थी 8 सेंटीमीटर, छोटे गोले की त्रिज्या कितनी है 2 सेंटीमीटर। तो गोलियों की संख्या निकालना, तो हम क्या लिखेंगे, बड़े गोले का आयतन बटे कर देंगे छोटे गोले का आयतन। तो गोले के आयतन का सूत्र होता है 4/3 पाई आर क्यूब. तो ऊपर भी 4/3 और पाई लिख दिए और आर की जगह लिखेंगे 8, 8 की घात 3, और नीचे क्या था त्रिज्या 2 रही तो 2 की घात 3। 4/3 पाई से 4/3 पाई कट गए, ऊपर था 8 गुणे 8, नीचे 2 गुणे 2, 2 चौके 8, 2 चौके 8, 2 चौके 8 कट गए, तो 4 गुणे 4 गुणे 4 मतलब 4 चौके 16 चौके 64। तो टोटल कितनी गोलियाँ बनी बच्चों यहाँ पे, 64 गोलियाँ बनी। ठीक है, ये आपके सामने पूरा एक्सप्लेन कर दिया। तीसरा चौथा है, किसी शंकु की ऊंचाई 14 और त्रिज्या 6 सेंटीमीटर है तो शंकु का आयतन क्या होगा। ठीक है, इसको निकालना है। तो इसके लिए क्या करेंगे, ऊंचाई अपन को दे दी है h बराबर 14, त्रिज्या दे दी है r बराबर 6, शंकु का डायग्राम ये दिया हुआ है। तो हम शंकु का आयतन निकालना, तो सूत्र लगा दो 1/3 पाई are square H, 1/3 ज्यों कहते हैं पाई का मान 22/7 रख दिए, आर कितना था 6, तो 6 का वर्ग मतलब 6 गुणे 6, और एच रहा 14 तो 14 रख दिए। अब इसको हम काटेंगे तो देखिए 3 से ये 6 कटा, 3 दूनी 6, और 1 7 से 14 कट गया, 7 दूनी 14, तो बचा कितना 22 गुणे 2 गुणे 6 गुणे 2। इसका जब इंटू करें हमने तो ये आ गया हमारा 528 घन सेंटीमीटर। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया बच्चों, आयतन में हमेशा घन लगाना है और क्षेत्रफल में वर्ग लगाना है। तो इसका उत्तर आ जाएगा तीसरा वाला। लास्ट में मैं उत्तर भी लिखते जा रहा हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। तो इसका ऑप्शन होगा तीसरा, 528 सेंटीमीटर क्यूब। बच्चों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर भी कर दीजिएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, पांचवा प्रश्न। एक वृत्ताकार चकती, चकती मतलब एक मतलब आपका जो बेलन रहता है ना, बिल्ला, जो आप मतलब आप जिसमें रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वही चकती होती है जिसमें रोटी को बेला जाता है, वो उसका त्रिज्या इतनी थी, मोटाई इतनी, तो इस पर वाला सवाल है। तो देखेंगे हम वृत्ताकार चकती की त्रिज्या है कितनी, 7 सेंटीमीटर। चकती की ऊंचाई है 1/2 सेंटीमीटर। तो बेलन के वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र लगाएंगे, 2 पाई आर एच। 2 रख दिए, पाई का मान रख दिए, आर का मान रख दिए, एच का मान रख दिए, ये पूरा रख दिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, 7 से 7 कट गया और 2 से 2 कट गया, तो ऊपर कितना बचा, ऊपर बचा है बच्चों केवल 22 सेंटीमीटर। कितना आया बेलन का वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल, 22 सेंटीमीटर आ गया। देखिए, और अब बात यहाँ पे ये है कि 22 सेंटीमीटर आ गया और ऐसी कितनी चकती लिए हैं, 50 चकती लिए हैं, तो टोटल 50 का इंटू कर दो 22 में, 50 का जब 22 में इंटू करें तो ये आ गया 1100 सेंटीमीटर स्क्वायर। 50 चकतियाँ जब इकट्ठे मिलेंगी बेटा तो वो एक बेलन बन जाएगा, ठीक है। तो वो पूरी चकतियाँ मिल करके एक बेलन का स्वरूप बना लेंगे, तो जो बेलन का वक्रपृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आ जाएगा, 1100 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया हमारे प्रश्न क्रमांक पाँचवें का उत्तर। पाँचवें का आंसर कितना आएगा, दूसरा, 1100 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक छठवां। बेटा जो अगला क्वेश्चन उसमें कुछ नहीं करना, सूत्र बस बताना है। तो हमें देखें छठवें का उत्तर होगा तीसरा, ये है श्रीधराचार्य का सूत्र, ठीक है। तो इस सूत्र विधि है श्रीधराचार्य की, तो इसका उत्तर आप तीसरा वाला लिख दीजिएगा। अब सातवां क्वेश्चन, सातवें में कुछ आंकड़े दिए गए थे, इनका हमें माध्य काउंट करना था। तो माध्य कैसे काउंट करते हैं, तो माध्य ज्ञात करने के लिए एक फॉर्मूला लगाते हैं, माध्य बराबर होता समस्त आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। तो देखें कैसे हल करना। दिए गए आंकड़े थे x minus 2, x minus a, x, x plus a और x plus 2a। अच्छा, ये टोटल आंकड़े कितने थे बेटा, तो आप देख लें 1 2 3 4 5, तो टोटल कितने, 5 आंकड़े थे। तो प्रश्नानुसार अब हम माध्य का फॉर्मूला लगाएंगे। तो माध्य का फॉर्मूला क्या होता है, समस्त आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। समस्त आंकड़े जो आंकड़े थे उन सबका टोटल कर देंगे, x minus 2a plus x minus a plus x plus x plus a plus x plus 2a। Okay, अब देखें -2a से प्लस 2a cut गया, माइनस ए से प्लस ए कट गया। अब ऊपर कितने एक्स बचे, 1 2 3 4 5, तो टोटल कितने बचे, 5x, और नीचे तो 5 था तो 5x बटे 5 आ गया। तो हमने 5 से 5 को भी काट दिया तो उत्तर आ जाएगा x। तो इसका प्रश्न का जो उत्तर होगा, 5x से जब x cut गया, सॉरी 5 से 5 कट गया तो x बचा, तो उत्तर आ गया पहला वाला। ओके, जिसका सातवें का जो ऑप्शन है पहला, वो होगा उत्तर। मतलब कितना आया केवल उत्तर x आ गया। आठवें प्रश्न में भी प्रश्न में ही उत्तर है, निम्नलिखित से कौन सा कथन सत्य है, तो बच्चों तीसरा वाला, प्रत्येक अपरिमेय संख्या एक वास्तविक संख्या होती है। इसका एक्सप्लेनेशन बहुत बड़ा था, मैं नहीं दे सकता आपको, इसलिए मैंने शॉर्ट में निपटा दिया। नौवां प्रश्न देखें, ये त्रिकोणमिति का सवाल है, देखेंगे इसको कैसे करना। Cos 30 cos 60 sine 30 sine 60, त्रिकोणमिति सारणी से इनके मान रखे तो cos 30 का मान करनी 3/2, cos 60 का मान 1/2, साइन 30 का मान 1/2 और साइन 60 का मान करनी 3/2। अब इसको सॉल्व करें तो नीचे नीचे इंटू होगा, देखें 2 दूनी 4 और करनी 3 का 1 में गुणा करें तो करनी 3, बाजू वाले को देखें आप तो 1 का करनी 3 में गुणा हुआ तो करनी 3 और नीचे का 2 दूनी 4, तो देखिए एक प्लस का और एक माइनस का तो कट गया, उत्तर आ गया 0। तो जो तीसरा है, मतलब सॉरी नौवे का जो तीसरा होगा उसका उत्तर वो आएगा 0। ओके, तो नौवे का तीसरा उत्तर आ गया। अब 10वां प्रश्न देख लें, यदि ए बी सी डी एक चतुर्भुज की भुजाएं तो चतुर्भुज ए बी सी डी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। बेटा बहुत लेंथी क्वेश्चन था जी आपके लिए। ए बी सी डी 4 मान थे तो ए के अंदर देखिए 2 मान है तो उन्हें मानेंगे x1 y1, दूसरे को मानेंगे x2 y2, तीसरे सी वाले को मानेंगे x3 y3, चौथे डी वाले को x4 y4, इस तरीके से। तो देखें इसको कैसे करना, बहुत लेंथी क्वेश्चन है। चतुर्भुज की भुजाएं ये दे दी थी। सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, चतुर्भुज के मध्य एक विकर्ण खींच लिए। देखिए हमने ए से सी के बीच ये विकर्ण खींच लिए और इसे दो त्रिभुजों में बांट दिया। अभी ये दो त्रिभुज हैं आपके सामने, 1 नंबर और 2 नंबर, ये दो त्रिभुज बन गए। तो इसका फॉर्मूला लगाएंगे, चतुर्भुज ABCD का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज CDA का क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज ABC का क्षेत्रफल। तो अब हम सबसे पहले एक त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो हमने निकाल लिया त्रिभुज CDA का क्षेत्रफल, तो वो त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र लगा दिए 1/2 x1 y2 minus y3 plus x2 y3 minus y1 plus x3 y1 minus y2। ये पूरा आपके सामने स्पष्ट लिखा है, स्क्रीनशॉट ले लें और नोट कर लें। तो एक्चुअल में क्या आएगा, पहले जो त्रिभुज का क्षेत्रफल है वो आ जाएगा 109/2 वर्ग इकाई। ओके, ये बना है आपके सामने। इसी प्रकार दूसरे का आ जाएगा 35/2 वर्ग इकाई। अब जो हमने चतुर्भुज ABCD का क्षेत्रफल था वो कैसे निकाला था, दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों को टोटल करके। तो पहले त्रिभुज का क्षेत्रफल प्लस दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल दोनों को टोटल करें तो 109/2 धन 35/2। अब 2 और 2 नीचे दोनों में जो हर है वो एक से हैं तो एक बार लिख दिए गए और 109 और 35 का टोटल 144 आया। तो 144 को जब 2 से डिवाइड किए तो आ गया बेटा 72। देखिए उत्तर पूरा एक्सप्लेन कर दिया है, बस मैंने समझाया नहीं है क्योंकि लंबा वीडियो हो जाता है इसलिए, तो आप नोट कर लें पूरा A to Z। Okay, तो उसका उत्तर हो जाएगा 72। अब 11वां प्रश्न है, टेन थीटा बराबर 3/4 तो कॉट थीटा का मान कितना होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। एक्चुअल में क्या होता है, टेन थीटा बराबर क्या होता है, कॉट 90 माइनस थीटा आपको मालूम होगा तो हम वही लिख देंगे। देखें कॉट थीटा बराबर क्या होता है, 1/टेन थीटा। अब टेन थीटा की वैल्यू क्या थी, 3/4। जब भी बटे के बटे बटे होता है तो नीचे वाली संख्या पलट जाती, तो 3/4 पलट के हो गया 4/3, तो कॉट थीटा का मान आ गया 4/3। तो इसका उत्तर होगा पहला वाला, 11वें का ऑप्शन पहला। 12वां प्रश्न, कॉस 45 साइन 30 का मान बताना है। ये भी बिल्कुल सिंपल है, त्रिकोणमिति सारणी रखेंगे, जो आपकी ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल है उससे हम वैल्यू रख देंगे। तो हम सबसे पहले कॉस 45 का मान रखेंगे और साइन 30 का मान दोनों को इंटू कर देना। देखें कैसे करेंगे।
कॉस 45 का मान आ गया 1/2 और साइन 30 का मान आ गया 1/2। अब ऊपर ऊपर वाले गुणा कर दो, नीचे नीचे वाले गुणा कर दो। ऊपर ऊपर वाले का इंटू हुआ तो 1 इंटू 1 मतलब 1, और नीचे का 2 का करनी 2 में गुणा हुआ तो आ गया 2 करनी 2, तो उत्तर आ गया 1/2 करनी 2, मतलब इसका ऑप्शन नंबर 3 12वें का होगा ऑप्शन नंबर 3 1/2 करनी 2। 12वां क्वेश्चन भी सॉल्व। अब हम बात करेंगे 13वें क्वेश्चन की। tan 13 का मान बताना है आपको कितना होता है। बिल्कुल सिंपल, अभी जो मैंने आपको बताया एक सवाल और बताया अभी इसके पहले करके आपको 11वां नंबर का, तो उस वैसे ही आपको देखें तो tan 13, तो tan theta बराबर क्या होता है, tan theta बराबर होता है बच्चों कॉट 90 माइनस थीटा। अब यहाँ थीटा की वैल्यू कितनी है 13, तो जहाँ जहाँ थीटा था वहाँ पर 13 रख दो, तो tan 13 रखे और कॉट 90 माइनस यहाँ भी थीटा की जगह 13 कर दिए। अब 90 में से जब 13 घटाए जाते हैं तो बच्चों 77 बचते हैं, तो tan 13 का मान आ जाएगा कॉट 77, मतलब कि ऑप्शन नंबर 4 इसका सही होगा। अब प्रश्न 14वें की बारी। किसी पासे को एक बार फेंका जाता है, इसके ऊपर एक अभाज्य संख्या प्राप्त होने की, अभाज्य संख्या क्या होती है, वह संख्या जो कि अपने अलावा किसी और से डिवाइड नहीं होती। तो सबसे पहले हम पासा मालूम होगा आपको, 1 से लेकर 6 तक अंक होते, सबसे पहले उसकी सिचुएशन देख लें। तो किसी पासे को एक बार फेंकने पर क्या क्या आ सकता है, या तो 1, या तो 2, या तो 3, या तो 4, या तो 5। तो कुल परिणाम कितने प्राप्त होते हैं हमें, कुल परिणाम NS बराबर 6 परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। अब अभाज्य अंक इनमें से कौन कौन से हैं, तो कौन कौन से हैं बेटा, 2, 3 और 5, मतलब टोटल कितने हैं 3, ठीक है। तो अभाज्य अंक आने की घटना ई बराबर हो गई 2 3 5, कुल कितने हो गए NE बराबर 3 हो गए। अतः प्रायिकता, तो प्रायिकता का फॉर्मूला लगाएंगे P बराबर NE upon NS, या hindi में आप लिख सकते हैं अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। तो अनुकूल परिणाम कितने आए बच्चों, अभाज्य संख्या कितनी निकालनी थी तो निकली है 3, और कुल परिणाम कितने हैं 6, तो आ जाएगा 3/6। 3/6 को जब सॉल्व करेंगे तो 3 एकम 3 और 3 दूनी 6, तो आ जाएगा इसका उत्तर 1/2। ये प्रश्न भी आपका फिनिश हो गया। अगला देख लेंगे अब हम। तो देखें बच्चों प्रश्न क्रमांक 15वां, ये बंटन दिया हुआ था, इसको आपको सॉल्व करके इसका माध्य काउंट करना है। ये जो बेटा सांख्यिकी के सवाल हैं स्टैटिक्स के, बच्चों आपको मैं बता दूं अभी आपकी त्रैमासिक परीक्षा हुई नहीं है और आपको इतना लेंथी क्वेश्चन जिसमें पूरी बुक है, तो यही बोलना चाहता हूं, इसी से पूरा पेपर बनने वाला। आप केवल इन क्वेश्चंस को तैयार कर लें, मोस्ट IMP question है। 15वां प्रश्न का उत्तर देखेंगे। सबसे पहले आप एक टेबल बनाएंगे, कैसे, इस तरीके से। पहला कॉलम होगा प्राप्तांक का, दूसरा बारंबारता का, और ये कहाँ से बने उसी से प्रश्न से। फिर तीसरा होगा, पहले को xi दिए, दूसरे को fi, और तीसरे में क्या करें fi into xi, मतलब जैसे 4 और 5 है इनका इंटू करें, 4 पंचे 20, 6 धाम 60, 9 धाम 90, 10 7 70, 15 का 8 में गुणा करें तो 120। अब fi का टोटल कर लिए, समीशन लगा दिए, सिग्मा fi बराबर होगा 40 और fi xi का टोटल हो जाएगा बेटा 360। ओके, ये होता है समेशन का निशान है। ओके, अब हम इसके बाद देखेंगे माध्य निकालना है, तो माध्य बराबर होता है सिग्मा FI XI बटे सिग्मा FI। तो सिग्मा FI XI का मान कितना था 360 और सिग्मा FI का मान कितना था 40। तो 0 से 0 कट गए और 4 से जब 36 को काटे तो 4 नाम 36, तो माध्य बराबर आ गया। माध्य को एक्स बार से दर्शाते हैं तो माध्य बराबर आ गया 9। तो इस प्रश्न का ऑप्शन हो जाएगा तीसरा, तीसरे का उत्तर मतलब तीसरा हो जाएगा 9। ओके, अब हम बात करते हैं प्रश्न 16वां। 12 संख्याओं का माध्य 11 है, यदि तीन संख्या 2 5 6 को 6 5 2 में बदल दें, बिल्कुल सिंपल है। 2 5 6 रहा ना भैया, 2 और 5 7, 7 6 13, और यहाँ देखो 6 और 5 11, 11 2 13, मतलब वही संख्या ज्यों की त्यों रख दी। देखें दिया है 12 संख्याओं का माध्य कितना है 11 है, और आंकड़ों की संख्या कितनी है 12 दी है इस सवाल में, और माध्य कितना दिया है 11। आंकड़ों का योग कैसे निकालते हैं, कुल आंकड़े गुणित माध्य से, मतलब 12 गुणित 11 से। अब देखें प्रश्न में आंकड़े 2 5 6 को 6 5 2 में बदला गया, मतलब कि माध्य में कोई परिवर्तन ही नहीं है। 1 2 3 लिख दो चाहे 3 2 1 लिख दो, टोटल तो एक ही आएगा। तो बस इसलिए हमें नया माध्य निकालने के लिए क्या लिखेंगे हम, आंकड़ों का योग बटे आंकड़ों की संख्या। तो आंकड़ों का योग कितना आया था ऊपर आपने देखे ये कितना था 12 गुणित 11, और टोटल आंकड़े कितने थे 12 थे। तो 12 गुणित 11 बटे 12 करें तो 12 से 12 कट गया तो उत्तर आ गया 11। ओके, तो इसका ऑप्शन होगा दूसरा नंबर, उत्तर होगा इसका 11। ये प्रश्न भी सिंपल हो गया, आप समझ गए ना। 2 5 6 लिख दो चाहे 6 5 2, टोटल तो एक ही होगा ना, वही एक ही संख्या आएगी, इसलिए कोई परिवर्तन नहीं हुआ। अब प्रश्न 17वां, 3 सिक्कों को एक साथ उछाला, सभी चित्त प्राप्त होने की प्रायिकता क्या होगी। चित्त को बेटा अंग्रेजी में बोलते हैं हेड और पट्ट को बोलते हैं टेल। तो 3 सिक्के उछाले जा रहे हैं, तो देखें क्या क्या होगा इसमें, या तो तीनों हेड आएंगे या तो 2 हेड एक टेल। ये देखें एस बराबर लिखें head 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 tail head tail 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 head tail, मतलब ऐसे करके इसको जब सॉल्व करेंगे तो कुल परिणाम कितने मिलेंगे बेटा, यहाँ पे NS बराबर 8 परिणाम मिल सकते हैं। ठीक है, अब बात कह रहे हैं केवल और केवल चित्त आने की, मतलब सभी सिक्कों में चित्त बसाए, तो वो कितनी जगह मिल रहा है, केवल एक जगह, बस तीनों जब हेड आएंगे तभी वो आपका एक चित्त माना जाएगा। ठीक है, क्योंकि तीनों चित्त आने की बात हो रही है तो एन ई बराबर आ गया 1। अतः प्रायिकता, तो प्रायिकता बराबर वही फॉर्मूला PE बराबर क्या होता है NE upon NS, मतलब अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। अब अनुकूल परिणाम की बात करें तो कितने आए अनुकूल परिणाम, अपन को तीनों में चित्त चाहिए थे तो हमें क्या मिले उतना, उसका उत्तर 1 मिला, और कुल टोटल कितने हो रहे थे परिणाम 8, तो उत्तर आ जाएगा 1/8। अभीष्ट प्रायिकता कितनी आ गई 1/8, इसका ऑप्शन नंबर दूसरा, तो दूसरा मतलब क्या था 1/8 सही हो गया। ओके, अब हम बात करते हैं प्रश्न 18वां का। दो पासों की एक अकेली उछाल, मतलब दो पासों को एक बार उछाला गया है, एक द्विक, मतलब कि ऐसे नंबर देखने हैं जो जोड़े में मिले। ठीक है, तो उसकी प्रायिकता काउंट करनी है कितनी होगी, जोड़े वाले बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको दो पासों को एक बार उछाला गया तो कौन कौन से रिजल्ट आ सकते हैं, हो सकता है पहले पासे में एक आए दूसरे में दो आए, तो इस तरीके से देखें आप टोटल 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6, मतलब कि टोटल जो होगा दो पासों को यदि एक बार उछाला जाएगा तो कुल परिणाम कितने मिलेंगे बेटा, 36 परिणाम प्राप्त होंगे। ठीक है, कैसे, ये प्रायिकता वाले सवाल हैं, आपने पढ़े होंगे, मैं यहाँ सॉल्यूशन दे रहा हूँ आपको, तो इस तरीके से आप लिख देंगे NS बराबर 36 आ जाएगा। ओके, अब दोनों पासों पर समान अंक, तो देखो दोनों पासों में समान अंक क्या हो सकते हैं, या तो दोनों में 1 1 पड़ जाए, या तो दोनों में 2 2 आ जाए, या तो 3 3, या तो 4 4, या तो 5 5, या तो 6 6। 6 से ज़्यादा अंक तो होते नहीं हैं। तो कुल कितने आए टोटल अनुकूल परिणाम 6 आ गए। तो प्रायिकता का फॉर्मूला लगाएंगे, प्रायिकता P बराबर NE upon NS, मतलब 6/36, 6 से 36 को काट दिए तो 1/6 आ गया उत्तर। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा तीसरा 1/6। इसके बाद प्रश्न 19वां, एक श्रेणी दी थी 5 8 11 14, इसका हमें 10वां पद ज्ञात करना था, समांतर श्रेणी। ठीक है, इसका समांतर श्रेणी का ये क्वेश्चन है। तो समांतर श्रेणी में आपको मालूम होगा प्रथम पद क्या होता है, सर्वांतर क्या है, मैंने यहाँ सॉल्व किया है। देखें दी गई समांतर श्रेणी है 5 8 11 14, जिसका प्रथम पद क्या हो जाएगा ए बराबर 5, और सर्वांतर डी बराबर क्या होता है a2 minus a1, मतलब 8 में से 5 को घटा दिए तो सर्वांतर आ गया 3 आ गया। तो श्रेणी का 10वां पद, मतलब श्रेणी का 10वां पद का फॉर्मूला क्या लगाएंगे, तो श्रेणी के 10वें पद मतलब a10 बराबर होगा a plus n minus 1 d, मतलब a plus 9 d। A की वैल्यू रख दिए और डी की वैल्यू रख दिए, तो ए की वैल्यू 5 थी, 9 तो ज्यों कहते हैं, और डी की वैल्यू 3, 9 3 27, और ये 5 में जोड़ दिए तो 5 और 27 हो गए कितने, 32। तो इसका उत्तर होगा कि श्रेणी का 10वां पद क्या होगा बच्चों, 32 होगा। यहाँ पे आपका ये आपका उत्तर आ गया। समांतर श्रेणी के क्वेश्चन है बच्चों, बहुत इजी होते हैं, आपको केवल और केवल छोटे से फार्मूला याद रखने, बहुत आसानी से अच्छे नंबर स्कोर कराने वाला ये आपका टॉपिक है। इसके बाद आती है प्रश्न 20वें की, समांतर श्रेणी फिर से आ गया, 10 6 2 के प्रथम 16 पदों का हमें योग ज्ञात करना है। देखिए पहले क्वेश्चन क्या था 19वें में, 10वां पद ज्ञात करना था। अब इसमें हमें क्या करना है, पदों का योग ज्ञात करना है। ओके, तो इसको हम सॉल्व करेंगे। इसके लिए भी वही सिंपल टेक्निक, इसका प्रथम पद निकालेंगे। समांतर श्रेणी का प्रथम पद क्या आ जाएगा बच्चों, यहाँ ए बराबर 10 आ जाएगा, ये लिखा है 10। सर्वांतर डी बराबर तो क्या करेंगे, a2 में से a1 घटा दिए, मतलब 6 में से 10 गया तो आ गया कितना, 6 में से 10 गए तो -4 आ गए। अब श्रेणी के 16 पदों का योगफल, तो ये होता है श्रेणी के n पदों के योगफल का सूत्र, Sn बराबर n/2 2a plus n minus 1 d। Okay, अब यहाँ n की वैल्यू क्या है, 16 है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे n की जगह 16, तो S16 बराबर फिर वो वाले n की जगह, तो n की जगह n/2 मतलब 16/2, 2a मतलब 2 गुणे 10 धन 15, 15 कैसे आया, n minus 1 मतलब 16 माइनस 1 मतलब 15 आ गया, और d का मान रख दिए, ये आ गया d का मान -4। इसको सॉल्व करिए। अब देखिए 2 से 16 कट गया 8 बार, 10 दूनी 20 हो गए, 15 चौके 60, वो भी माइनस के, 20 में से 60 गए तो माइनस के 40 बचे, और यहाँ बाहर 8 था, माइनस के 40 का जब हम 8 में गुणा करेंगे तो आ जाएगा बेटा ऋण के 320।
तो ये श्रेणी जो रहा, जो हमारा एक क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन में क्या आ जाएगा कि श्रेणी के 16 पदों का योगफल कितना हो जाएगा, -320। ओके बच्चों, वीडियो यहाँ पे समाप्त होने पे आ गया है क्योंकि इसमें मैंने 20 क्वेश्चन दिए हैं। बहुत जल्द इसका पार्ट 2 लेकर के मैं कुछ घंटों बाद वापस हाजिर हो जाऊंगा। तब तक आप इतने क्वेश्चन अभी आप सॉल्व कर लें, सीख लें, समझ लें। मिलते हैं बहुत जल्द। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वरना अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा ताकि आपको इसके पूरे नोटिफिकेशन मिल जाएं। ठीक है, यहाँ पे हमने 20 क्वेश्चन सॉल्व कर दिए हैं। अगले 20 क्वेश्चन का वीडियो बहुत जल्द आपके सामने हाजिर होगा। ये एग्जाम 11 तारीख से MP के समस्त गवर्नमेंट स्कूल में चालू किए जा रहे हैं। ये एग्जाम स्कूल में होने हैं, आपके टीचर्स आपको करके दिखाएंगे। अगर वहां आपको सही सॉल्यूशन ना मिल पाए तो हमारे चैनल में हमने आपको करके दिखा दिया है। मिलते हैं बहुत जल्द अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए और दीपेंद्र सर को इजाज़त दीजिए। Good bye.